बिजनेस के जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स में तो रिकॉर्ड किया जाता है, लेकिन क्या इवेंट्स को भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड किया जाता है और ये इवेंट्स होता क्या है, आइए चलिए जानते हैं। अगर मैं कहूँ कि ट्रांजैक्शन का कोई आप एग्जांपल दो तो आप कहेंगे ढेरों एग्जांपल हैं, जैसे sales of goods, purchases of goods, rent paid, rent receipt. Transaction में हमेशा दो पार्टी इन्वॉल्व होती है, यानी कि एक पार्टी किसी दूसरे पार्टी को मनी, गुड्स या सर्विस देती है या फिर उनसे मनी, गुड्स एंड सर्विसेज लेती है। लेकिन इवेंट्स में ऐसा नहीं होता। इवेंट्स एक प्रकार से रिजल्ट है किसी भी ट्रांजैक्शन का। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए गुड्स परचेज किया हम लोगों ने दस हज़ार का और इसी गुड्स को हम लोगों ने बेच दिया पंद्रह हज़ार में, तो यहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ वो पाँच हज़ार हुआ और ये जो प्रॉफिट है यही इवेंट्स कहलाता है। मतलब goods purchase and goods sold, ये दोनों ट्रांजेक्शन्स थे, लेकिन इन ट्रांजेक्शन का जो एक रिजल्ट आया that is a profit, इसी को हम लोग इवेंट्स कहते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा और बहुत सारे एग्जाम्पल आप निकाल सकते हैं इवेंट्स के, लाइक बैड डेट्स, उसके बाद रिजर्व्स बनाते हैं हम, और डेप्रिसिएशन होता है, लॉस बाय फायर होता है। तो ऐसे ढेरों एग्जाम्पल हैं जो आप इवेंट्स के तौर पे देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching the video.